हेलो एवरीवन, आज है 18 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में। 68 रुपीस का ये शेयर है, बहुत बड़ी तेजी हमें आज के दिन में देखने को मिली है। साढ़े आठ प्रतिशत तक ये शेयर दौड़ चुका है आज। काफ़ी अच्छी रफ्तार है और वीडियो में हम डिस्कस भी करेंगे कि भैया जब इतनी बड़ी तेजी आ रही है तो खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं, और अगर बनेंगे भी तो कहां पर बनेंगे। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं वो जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड का शेयर, जिसको हम BHEL के नाम से भी जानते हैं, साढ़े आठ परसेंट की तेज़ी, अच्छी खासी तेज़ी आई ज़रूर है। एक महीने में पंद्रह प्रतिशत तक दौड़ चुका है। अच्छी रफ्तार थी, पचपन रुपये से भागना शुरू किया, फिर सिक्सटी थ्री तक गया, टूटा ज़रूर था, साठ पर आया, वापस पिछले कुछ दिनों में बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी है। एक साल में अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल में यहाँ पर दो परसेंट की गिरावट है। लगातार ये टूट रहा था, टूट के चालीस रुपए तक जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसके बाद शानदार जानदार तेजी देखने को मिली। बहुत अच्छी रफ्तार यहाँ पर दिखाई जरूर है इसने, जो कि बहुत अच्छी बात है। काफी बेहतरीन रफ्तार यहाँ पर है। और BHEL को लेकर अगर आप देखोगे तो भैया लॉन्ग टर्म में उसने उतना अच्छा परफॉर्म तो नहीं किया है। पाँच साल में अट्ठाईस प्रतिशत की गिरावट है, लेकिन जब भी टूटा है खरीदारी के मौके ज़रूर बने हैं। और यही वजह है कि जब ये शेयर टूट रहा था, मैंने कई सारे वीडियोस भी बनाए थे और कहा था कि पचास रुपए के नीचे जब भी जाए खरीद लो, खरीद लो, खरीद लो। अब जब इतनी बड़ी रफ्तार आई है तो डेफिनेटली बात करना बनता भी है, क्योंकि जाहिर सी बात है पचहत्तर रुपए का एक रेजिस्टेंस जो है वो नज़र आता है और वहां पर जब भी गया है यहाँ पर गिरावट नज़र आई है। पचहत्तर रुपए का एक रेजिस्टेंस बैठा जरूर है। BHEL को लेकर अगर आप देखोगे तो लार्ज कैप शेयर इक्कीस हजार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है। आज की तेजी की जो सबसे बड़ी वजह थी वो था वॉल्यूम। बीएसई में एक करोड़ से भी ज्यादा के वॉल्यूम और एनएसई में भैया चौदह करोड़, चौदह करोड़ तक के वॉल्यूम्स नजर आए। बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे थे। हालांकि लास्ट क्वार्टर जो रहा था जून का, मतलब फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का पहला क्वार्टर अच्छा नहीं था इनके लिए। कंपनी ने लॉस दिखाया था एक सौ अट्ठासी करोड़ का और रेवेन्यू भी कम हुआ था, चार हज़ार छह सौ पचहत्तर करोड़ का रेवेन्यू था। पिछले क्वार्टर के मुकाबले कम था, पिछले साल के मुकाबले इनके रेवेन्यू भी अच्छे थे, प्रॉफिट भी अच्छे थे। हालांकि लॉस पिछले साल के क्वार्टर में ज़्यादा था, चार सौ पैंतालीस करोड़ का था। इसीलिए कह सकते हैं कि एक सौ अट्ठासी करोड़ कुछ उतना बड़ा, मतलब उतना बुरा नहीं है पिछले साल के क्वार्टर के मुकाबले। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रमोटर के पास sixty three point seventeen percent की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है। यहाँ पर सरकारी कंपनी है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। सरकारी शेयर मतलब सरकारी कंपनियों के शेयर गिरवी होते भी नहीं है। एफ आई के अगर हम बात करें तो फोर पॉइंट ट्वेंटी टू परसेंट की होल्डिंग एफ आई के पास नजर आती है। एफ आई ने खरीदारी करी है। म्यूचुअल फंड के पास वन पॉइंट फिफ्टी परसेंट की होल्डिंग है और टेन पॉइंट एट्टी टू परसेंट की होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी के पास है।
एलआईसी के पास 10.07% की होल्डिंग ज़रूर नज़र आई है। BHEL को लेकर अगर आप देखोगे तो BHEL में according to money control user 14% लोग कह रहे हैं कि बेचो, बाकी हर कोई कह रहा है खरीदो, खरीदारी करी है तो बने रहो। इतना ही नहीं, कंपनी के रेवेन्यू अगर आप देखोगे तो लगातार टूट रहे थे। 2022 में रेवेन्यू में अच्छा जंप आया, 21,000 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कमाया, अच्छी बात थी। लेकिन 23 के पहले क्वार्टर में रेवेन्यू कम आया, इसकी एवरेज से कम है। 4,600 करोड़ का रेवेन्यू जो देखा जाए तो 20,000 करोड़ भी नहीं होता है एवरेज अगर निकाले तो। तो ये कंसर्न ज़रूर है, इनके रेवेन्यू का बढ़ना ज़रूरी है। एटलीस्ट प्रॉफिट में आने में भले ही इनको एक दो क्वार्टर और लग जाए, लेकिन इनका रेवेन्यू का बढ़ना ज़रूरी है। कई कंपनियां ऐसी है जिन वो जो प्रॉफिटेबल नहीं भी है, पेनी स्टॉक्स भी है, लेकिन उनके तक रेवेन्यू बढ़ रहे हैं, काफ़ी अच्छे रेवेन्यू बढ़ रहे हैं। आज हमने सुजलॉन के बारे में भी बात करी थी भैया, उसके रेवेन्यू लगातार बढ़ रहे हैं। तो जाहिर सी बात है ऐसे सिचुएशन में BHEL जैसी बड़ी कंपनी, सरकारी कंपनी, इनके रेवेन्यू भी बढ़ते होने मतलब बढ़ते हुए दिखने चाहिए। प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली प्रॉफिट फाइनेंशियल ईयर 2022 में था तीन सौ पचानवे करोड़ का। ज़्यादातर जो प्रॉफिट आया था वो आखिरी क्वार्टर में था। आखिरी क्वार्टर में 900 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट था। उससे पहले के क्वार्टर कुछ खास अच्छे नहीं थे, लेकिन उसने पूरा कंपनसेट कर दिया। इस बार का पहले ही क्वार्टर में 188 करोड़ का लॉस हो चुका है, बाकी के तीन क्वार्टर बचे हैं। देखना इंटरेस्टिंग होगा कि भैया क्या रिजल्ट्स आते हैं उसके। हालांकि अभी सितंबर के नतीजे कब आएंगे उसकी कोई डेट अभी तक सामने नहीं आई है, लेकिन जैसे ही कोई अपडेट आएगी डेफिनेटली मैं आपको वीडियो बनाकर अपडेट कर दूंगा। जहां तक बात है डिविडेंड की, तो फाइनली इस साल इसने डिविडेंड भी पे किया 40 पैसे का, वरना 2021 और 20 में इसने डिविडेंड पे नहीं किया था। इस बार डिविडेंड पे किया है, जो कि अच्छी बात है। BHEL को लेकर अगर आप देखोगे तो according to money control user खरीदारी करने का सही मौका है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। सिर्फ 10% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। देखो मैं पहले भी कह चुका हूं, अब भी कहूंगा कि 50 के नीचे मुझे पसंद आता है, लेकिन 70 के ऊपर मुझे पसंद नहीं आता है। ये इवन 65 के ऊपर भी मुझे BHEL का शेयर पसंद नहीं आता है बाइंग के लिए, क्योंकि भैया थोड़ा ही ऊपर रेजिस्टेंस बैठा हुआ है तो वहां से रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। लेकिन मुझे लगता है कि अगर ये शेयर आपको 60 रुपये के आसपास मिलता है तो वहां पर मौके बनेंगे। अब काफ़ी लोग कहेंगे कि भैया 60 तो भूल जाओ, कभी नहीं जाएगा। ठीक है भैया ना जाए, क्या ही फ़र्क पड़ता है। लेकिन एक चीज़ याद रखो कि दिवाली का माहौल है, बाज़ार अच्छे मूड में रहेगा, दिवाली में बाज़ार बढ़ता रहेगा, कई सारी कंपनियों के शेयर में तेज़ी भी देखने को मिल जाएगी। लेकिन दिवाली के बाद असली खेल शुरू होगा। दिवाली के बाद हो सकता है कि बाज़ार थोड़ा सा करेक्शन दिखाए। अभी का अच्छा वक्त है, अभी खरीदा है, कुछ भी मत बेचो, रखे रहो अपने पास। एक हफ्ता बाजार के लिए काफ़ी जोश भरा रह सकता है आने वाला, मतलब ये जो एक हफ्ता है वो बाजार के लिए काफ़ी अच्छा रह सकता है। लेकिन दिवाली के बाद थोड़ा सा कॉशियस ज़रूर रहिएगा। लेकिन फिर भी लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे काफ़ी पसंद आता है इंडियन Stock Market का। मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में ग्रोथ आनी ही आनी है, लॉन्ग टर्म में फ़ायदा होना ही होना है। जो भी खेल होगा बीच बीच में वो शॉर्ट टर्म में होगा, तो अगर आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हो तो डरने वाली उतनी ज़्यादा बात मुझे नज़र नहीं आती है। BHEL में 49 का पी है, सेक्टर पी 53 का है, मतलब उतना भी सस्ता नहीं है।
उतना भी सस्ता नहीं है जितनी बाकी सरकारी कंपनियों के शेयर्स एक्चुअली में होते हैं। यहाँ पर होल्डिंग के बारे में देखें तो अच्छी खासी होल्डिंग नजर आती ज़रूर है, प्रमोटर हो, डोमेस्टिक हो, म्यूचुअल फंड हो या एफ आई हो। रिटेल्स और अदर्स की मिलाकर भी 20.02% की होल्डिंग है, उसमें भी रिटेल इन्वेस्टर के पास 16.80% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। कुछ बड़े फंड हाउस का पैसा भी लगा है जिसमें Nippon India small cap fund है, कोटक इक्विटी है, निप्पॉन इंडिया भी है, निप्पॉन इंडिया भी है, टाटा भी है यहाँ पर। और अपने पोर्टफोलियो का 0.43% है निप्पॉन का, 0.31% कोटक, 0.72 निप्पॉन, 0.74 निप्पॉन, 0.52 टाटा। तो अच्छा खासा अलोकेशन भी देखने को यहाँ पर मिल ज़रूर रहा है, छोटा सा पॉइंट में ही सही, लेकिन भैया खरीदारी करी है BHEL में सबने। BHEL देखो जिस प्राइस में है, मुझे लगता है कि थोड़ा सा ही ऊपर एक रेजिस्टेंस है और इससे पहले भी एक बड़ी रफ्तार के बाद यहीं से टूटा भी था, तो एटलीस्ट ये लेवल मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है, मुझे रिस्की लगता है ये लेवल बाइंग के लिए। लेकिन अगर ये टूट कर साठ रुपये या उसके नीचे जाता है तो खरीदारी के मौके बन सकते हैं। और पचास के नीचे तो भैया मत छोड़ना इसको, पचास के नीचे गलती से भी चला जाए तो मत छोड़ना इसको, ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ, दोबारा इस चीज़ इस चीज़ को रिपीट कर ज़रूर रहा हूँ। इसके अलावा एक और कंपनी है, सरकारी कंपनी है, वो है एनटीपीसी लिमिटेड। और एक पिछले कुछ दिनों में इसने बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी ज़रूर है। ग्राफ भी अगर आप देखोगे तो बड़े-बड़े पिरामिड बनते नज़र भी आए हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं एक डिटेल वीडियो एनटीपीसी पर लेकर आऊँ तो कमेंट में एनटीपीसी ज़रूर लिखेगा। और कौन सी कंपनी के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं उसका नाम भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। जिसकी सबसे ज़्यादा कमेंट आएगी उसका अगला वीडियो भी आएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल अगर आप पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.